हेलो गाइस, मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो के ऊपर। तो दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि एंटीबायोटिक बोलस के टैबलेट के बारे में हमें थोड़ी सी जानकारी दीजिए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो एमॉक्सिरम एंटीबायोटिक टेबलेट बोलस आती है उनके बारे में आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ए टू जेड जितनी भी जानकारी है इस बोलस के बारे में तो वो हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप veterinary classes यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करके आप हमारे veterinary classes यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। और दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, तो आप जाकर चेक कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों, जो एमॉक्सिरम टैबलेट आती है, इसमें एमॉक्सिलिन जो है इसमें साल्ट पड़ा होता है, एमॉक्सिलिन टैबलेट जो ये होती है, तो ये है कि एंटीबायोटिक ये टैबलेट होती है, यानी कि पशु में एंटीबायोटिक का काम करती है। तो बात करते हैं कि कब कब यानी कि किन किन डिजीज़ में, बीमारियों में हमें अपने एनिमल में इस बोलस को यूज़ में लाना है, ठीक है। तो दोस्तों, अगर आपके पशु में किसी भी तरीके का डायरिया हो जाता है, ठीक है, जैसे कई बार बैक्टीरियल या वायरल होने की वजह से बहुत मतलब पशु में दस्त हो जाता है और जो कि छोटे काफ में जो बछड़े बछड़ियाँ होती है उनमें ज़्यादा जब डायरिया हो जाता है तो उस स्थिति में आप अपने पशु में एमॉक्सिरम साल्ट वाली एंटीबायोटिक टैबलेट उपयोग में ला सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और इसी के साथ अगर आपके पशु में रेस्पिरेटरी डिजीज़ यानी कि पशु को सांस लेने में दिक्कत आ रही है, यानी कि सांस से संबंधित पशु में किसी भी तरीके की कोई बीमारी होती है, जैसे कि पशु में न्यूमोनिया है, ठीक है, तो न्यूमोनिया में क्या होता है कि पशु को सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, पशु के नाक से काफ़ी गहरा स्राव जो है डिस्चार्ज टाइप जो है बाहर को आता है, ठीक है, और इन्फ्लामेशन पशु के लंग्स में हो जाती है, तो उस स्थिति में पशु में सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। तो यानी कि अगर सांस से रिलेटेड पशु में लेने में दिक्कत है या कोई पशु को अफेक्ट है तो उस स्थिति में भी एनिमल में जो है एमॉक्सिरम टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जैसे पशु में थनैला रोग हो जाता है यानी कि मैस्टाइटिस, ठीक है, तो थनैला रोग में भी पशु में काफ़ी ज़्यादा पशु को ये अफेक्ट करता है, इन्फ्लेमेशन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है अडर टीट्स में और काफ़ी हार्ड स्ट्रक्चर हो जाता है, ठीक है। तो उस स्थिति में आप अपने पशु में जो एमॉक्सिरम टैबलेट है एंटीबायोटिक उसको इस्तेमाल में ला सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों, इसके अलावा हमारे पशु में कई प्रकार की स्किन डिजीज़ यानी कि त्वचा के जो रोग होते हैं वो भी पशु में हो जाते हैं, ठीक है।
जैसे कि कई बार आपने देखा होगा कि पशु में छोटे-छोटे डॉट बन जाते हैं, फिर उस स्थान से जो बाल होते हैं वो झड़ जाते हैं, यानी कि पशु के धीरे-धीरे बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं। या फिर इसके अलावा क्या होता है कि पशु में बहुत ज़्यादा खाज खुजली होती है, पशु बहुत ज़्यादा खाज खुजली करता है, कई बार अपने आप को किसी पेड़ से या फिर दीवार से रगड़ता है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में भी आप अपने एनिमल में जो एमोक्सिरम एंटीबायोटिक टैबलेट आती है तो उसका आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और फिर इसके अलावा जैसे कि पशु में छोटा मोटा किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है, वायरल हो गया, फंगल हो गया, या कई बार पशु में गलत तरीके से इंजेक्शन लग जाता है और उस साइट पे काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग इन्फ्लेमेशन आ जाती है, यानी कि जैसे हमने मान लीजिए I am intramuscular या फिर सबकट पशु में लगाया है तो उस हिस्से में क्या होता है कि कई बार बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है, एक गांठ टाइप वहाँ पर बन जाती है, तो उस स्थिति में भी पशु में एमोक्सिरम जो टैबलेट है उसको आप यूज़ में ला सकते हैं। और दोस्तों आपको एक बार कंसर्न कर लेना है अपने नज़दीकी के पशु चिकित्सक से, ताकि उनकी सलाह के अनुसार ही फिर आप अपने पशु में जो है इस टैबलेट को यूज़ में लाएं, ठीक है। अब हम दोस्तों एक और बहुत ज़रूरी इसमें बात रहती है कि प्रेगनेंसी सेफ़ और अनसेफ की, ठीक है। ये बात ज़रूर होती है क्योंकि प्रेग्नेंट पशु में अगर हम गलत तरीके से मेडिसिन दे देते हैं तो फिर पशु का एबॉर्शन हो जाता है और बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट पशु को देखने पड़ते हैं, मतलब एनिमल में देखने पड़ते हैं, जो कि फिर हमारे जो पशुपालक भाई हैं उनको इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो है प्रेगनेंसी सेफ़ है, आप इजली से अपने प्रेग्नेंट पशु में, गाय भैंस में ईज़िली यूज़ में ला सकते हैं। हालांकि आपको इसमें क्या करना है कि जो डोज रेट है उसका आपको ध्यान रखना है। जो डोज रेट हम आपको बताएंगे तो उस हिसाब से आपको जो है डॉक्टर की सलाह के अनुसार डोज रेट देनी है, ठीक है। तो दोस्तों बात करते हैं इसकी डोज रेट की कि किस पशु में आपको क्या डोज रेट देनी है एमोक्सिरम टैबलेट की, जो कि एंटीबायोटिक है। तो इसमें जो सेवन एम जी पर के जी बॉडी वेट इसमें जो है होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि जैसे अगर आपकी 400 से 500 केजी की बड़ी गाय है या फिर भैंस है या फिर बुफेलो है, ठीक है, तो उसमें आप दो टैबलेट दो बोलस यूज़ में ला सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक टैबलेट आप सुबह के समय दे सकते हैं या फिर एक टैबलेट आप शाम के समय दे सकते हैं। अगर आपको कंडीशन एनिमल की ख़राब है तो दो बोलस सुबह के टाइम, दो बोलस शाम के टाइम, कुछ इस तरीके से आप अपने पशु को दे सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको रिज़ल्ट अच्छा चाहिए, एनिमल बिल्कुल सही तरीके से रिकवर हो, तो आप तीन दिन तक इस टैबलेट को अपने एनिमल में ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा जैसे छोटे काफ हैं, बछड़े बछड़ियाँ हैं, गोट है, शीप है, तो उसमें आपको क्या करना है कि इस बोलस का तीसरा हिस्सा, यानी कि एक आइडिया लग जाता है बोलस से, तो इसमें आपको क्या करना है कि इसका जो बोलस का टैबलेट का तीसरा हिस्सा आप अपनी शीप और गोट को यूज़ में ला सकते हैं, ठीक है। और इसमें भी आपको जो है तो एक हिस्सा सुबह दे देना है एनिमल को और एक हिस्सा शाम के समय दे देना है। और इसमें भी आपको लगातार तीन दिनों तक जो है छोटे स्मॉल एनिमल को और बड़े जानवरों को ये यूज़ में लाना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि पशु बिल्कुल सही तरीके से जो है रिकवर हो जाएगा <clears throat> और इसके साथ ही आपको फील्ड में बहुत बेहतर अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है Amoxirum bolus का यूज़ करने से, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। <clears throat> और दोस्तों इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि एक एंटीबायोटिक है और एंटीबायोटिक का ये काम करती है, ठीक है। तो एमोक्सिरम एक एंटीबायोटिक बोलस और टेबलेट है, ठीक है। तो ये बोलस फॉर्म में भी आती है और टेबलेट फॉर्म में भी आती है। <clears throat> तो दोस्तों ये जो बोलस है ये आपको वेटनरी की जो मेडिसिन की दुकान होती है वहाँ पे भी मिल जाएगी। इसी के साथ अगर ऑनलाइन मेरे को इसका लिंक मिलता है तो ऑनलाइन भी मैं डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप वहाँ से भी जाकर इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो Amoxirum bolus है, ठीक है, इसको आपको क्या करना है कि डोज रेट का ज़रा सा ध्यान रखना है और प्रेगनेंसी भी सेफ़ है और प्रेग्नेंट पशु को आप दे सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा बनाई गई ये वीडियो पसंद आती है किसी भी टॉपिक के ऊपर तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अन्य पशुपालक भाइयों के साथ, वेटनरी स्टूडेंट के साथ, किसान भाइयों के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और जिसको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है तो वो जाकर ज्वाइन कर सकता है। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।